नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Air Braking System के बारे में। Braking System से मीनिंग क्या है? वो सिस्टम जिसकी सहायता से व्हीकल को हम मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप करते हैं, या वो Braking System जिसमें वेरियस कंपोनेंट्स की हेल्प से व्हीकल को मिनिमम डिस्टेंस पे स्टॉप करने में हेल्प करें। आज जो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं Air Braking System की। तो एज द नेम इंडिकेट, इसमें जो Braking System ऑपरेट होगा, जो ऑपरेट के लिए जो मेन मैकेनिज्म रहेगा वो रहेगी एयर। जैसे फ्लूइड टाइप, हाइड्रोलिक टाइप होते हैं तो उसमें फ्लूइड मेन कंटेंट होता है, तो यहाँ पे मेन कंटेंट है एयर उस Braking System को ऑपरेट करने के लिए। अब बात करते हैं इसके मेन मेन कंपोनेंट्स की। सबसे स्टार्टिंग में एक एयर का फिल्टर रहता है। उस एयर के फिल्टर का जो बेसिक फंक्शन है इंप्योरिटीज को स्टॉप करना। जो भी आउटसाइड एटमॉस्फेरिक जो एयर है वो एयर आसानी से उसकी इंप्योरिटीज को स्टॉप करे, डस्ट के पार्टिकल्स को वहां पे स्टॉप करे। तो ये फंक्शन होगा एयर फिल्टर का। एयर फिल्टर के बाद लगा रहता है कंप्रेसर। कंप्रेसर का मेन फंक्शन क्या होता है? इस एयर को सक करे और यहाँ पे इसको कंप्रेस करके उसके प्रेशर को इंक्रीज कर दे, ताकि एक प्रॉपर जो प्रेशर है वो मेंटेन हो सके रिजर्वायर में। जो कंप्रेसर है इसके जस्ट बाद लगा रहता है अनलोडर वाल्व। इस अनलोडर वाल्व का फंक्शन होता है कि रिजर्वायर में एक प्रॉपर प्रेशर को मेंटेन करे। मीनिंग क्या है इसका कि यहां से जब प्रेशर सप्लाई हो रहा था तो इसमें एक कंप्लीट जब ये फिल हो जाता है तो इसको रिक्वायरमेंट नहीं होती आगे और ज्यादा एयर की, तो उस टाइम ये उसको स्टॉप करे और जैसे यहाँ पे कम हो तो वो एक प्रेशर के अकॉर्डिंग उसको सप्लाई कर दे। मींस ये ओपन हो जाए और वहां पे ज्यादा से ज्यादा एयर को सप्लाई कर सके, उसके प्रेशर को मेंटेन रख सके। नेक्स्ट जो पोर्शन होता है वो होता है रिजर्वायर। रिजर्वायर का बेसिक फंक्शन क्या है? रिजर्व करना, कंटेन करना मेन कंटेंट को। मेन कंटेंट से मीनिंग एयर को। जो कंप्रेस्ड एयर यहाँ रिजर्वायर के पास आई तो ये उसको कंटेन करे, एक तरह से रिजर्व करे, ताकि at the time of requirement brake valve को फॉरवर्ड कर सके। अब जो मेन कंटेंट है इसमें, मेन कंपोनेंट है, मेन कंपोनेंट है ब्रेक वाल्व। वैसे तो सभी डिवाइसेज होते हैं, लेकिन ये कंप्लीट फंक्शन करता है फोर व्हील्स में उस एयर को सप्लाई करने की। तो इसका मतलब क्या है, ब्रेक वाल्व एक वो डिवाइस है जिसमें पिस्टन लगा रहता है, मींस पिस्टन ऑपरेटेड रहता है। जैसे ही जो ब्रेक पेडल अप्लाई करेगा ड्राइवर तो ये अपना जो फंक्शन स्टार्ट करेगा वो करेगा इंटेंसिटी ऑफ ब्रेकिंग पे। मतलब जब ड्राइवर ब्रेक पेडल को, ब्रेक पेडल पे फोर्स अप्लाई करेगा, जब उस वो ब्रेक पेडल पे पैर रखेगा और उसको प्रेस करेगा तो प्रेस करते ही उसको फील होएगा इंटेंसिटी ऑफ ब्रेकिंग। इस वजह से स्प्रिंगिंग फोर्स की वजह से, क्योंकि इसमें स्प्रिंगिंग फोर्स की सहायता से स्प्रिंग्स लगी रहेंगी, पिस्टन लगा रहेगा और उसकी सहायता से वो ऑपरेट होगा। मीन जब प्रेस करेगा नीचे की साइड तो वहां पे जो वाल होंगे जो एयर को सप्लाई करेंगे वो ओपन हो जाएगा और आसानी से सभी फोर व्हील्स में एयर को ये सप्लाई करेगा। तो ये फंक्शन होता है ब्रेक वाल्व का। यहाँ पे एक इंडिविजुअल की मैं बात कर लेता हूं, सभी में वो फंक्शन सेम रहेगा। यहाँ पे ये आउटर ड्रम रहेगा। आउटर जो ड्रम है ये जैसे फ्रंट का ड्रम है, ये रियर व्हील्स का ड्रम है। ये ड्रम जो व्हील है हमारे व्हीकल के उनके साथ में रोटेट करता रहेगा। इसका जो इंटरनल पार्ट है, इसमें इंटरनल चीजें क्या है, ये होता है ब्रेक शू। ब्रेक शू का मतलब ये दो पार्ट्स होते हैं जो कि ड्रम जो है, रोटेटिंग जो ड्रम है उस पे जाके लगेंगे और इसके जो आउटर सरफेस है उन पे ब्रेक लाइनिंग्स रहती हैं, फ्रिक्शन लाइनिंग बोले या ब्रेक लाइनिंग्स। ये जाके इसमें टच होंगी। ये ब्रेक लाइनिंग्स एस्बेस्टोस मटेरियल की बनी रहती हैं ताकि जल्दी नहीं घिसती, इनकी लाइफ लॉन्ग हो जाती है। तो आसानी से ब्रेक शू इस घूमते हुए, रनिंग करते हुए रोटेरी कंडीशन के ड्रम के अप्लाई होंगे, जाके लगेंगे और आसानी से व्हीकल को स्टॉप कर देंगे। ये कब ऑपरेट होंगे दोनों शू? जब ये पिस्टन दोनों, यहाँ पे ये एक सिलेंडर है जो कि ड्रम का सिलेंडर है, इसमें दो पिस्टन्स लगे रहेंगे। जब यहाँ पे वो एयर आएगी और इन दोनों पिस्टन्स पे स्ट्राइक करेगी, ताकि ये पिस्टन्स दोनों मूव करेंगे, रेसिप्रोकेट करेंगे और इसकी सहायता से ये ब्रेक शू स्प्रेड होंगे, आसानी से उस रोटेटिंग ड्रम को स्टॉप करेंगे। तो ये होता है फंक्शन इनका, इन पार्ट्स का। अब अगर वर्किंग की बात करें तो सिंपल सी वर्किंग है। आउटसाइड जो एयर है वो यहाँ एयर फिल्टर के थ्रू आएगी, एयर फिल्टर में इंप्योरिटीज ये स्टॉप कर देगा। ये कंप्रेसर सेम टाइम पे इसको एयर को सक करेगा इनसाइड अपने और उसको जो कंप्रेसर है वो कंप्रेस कर देगा। जैसे फ्रिज है तो फ्रिज में रेफ्रिजरेंट को कंप्रेसर कंप्रेस करता है with the help of piston, तो सेम इसी तरह उस एयर को ये कंप्रेसर कंप्रेस कर देगा। इसके बाद अनलोडर वाल्व, इसमें एक प्रॉपर जो प्रेशर के अकॉर्डिंग एयर सप्लाई है वहां पे ये मेंटेन रखेगा। उसके बाद रिजर्वायर ब्रेक वाल्व को सप्लाई करेगा। ब्रेक वाल्व पिस्टन की सहायता से हाई प्रेशर के साथ यहाँ पे सभी फोर व्हील्स को ट्रांसफर कर देगा और सभी फोर व्हील्स में जाके ये जो पिस्टन है ये मूव करेंगे, रेसिप्रोकेट करेंगे। जब ब्रेक पेडल प्रेस करेगा ड्राइवर तो ये दोनों जो है ये यहाँ पे वो एयर आएगी, इन दोनों को स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक करने से ये दोनों रेसिप्रोकेट करेंगे और आसानी से ब्रेक शू स्प्रेड होके रनिंग करते हुए व्हील्स पे जाके चिपक जाएंगे, जिससे व्हीकल हमारा स्टॉप हो जाएगा मिनिमम से मिनिमम डिस्टेंस पे। तो इस तरह से काम करता है air braking system. Thank you दोस्तों।